नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका बजट की रसोई में आज हम मोहबत का सर्वत बनाएंगे आज बिना हम तर्वुजे को काटे और बिना बीज निकाले ही दो मिनट में ही इसका जूस तयार करेंगे आईए हम देखते हैं वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए बीच में से हम कलिंगर को काट लेंगे और उसे चाकू से काटेंगे ने बलकि चमच की सायता से इस तरह से इसका पल्प निकाल लेंगे मैंने इसका आधा ही पल्प निकाला हुए तरबूजे का इसमें दो चमच चीनी आधा कफ दूद मिला कर हम इसे तयार करेंगे ये देखे इस तरह से हमारा तयार हो चुका है अब इसे चान लेते हैं ये देखे हमारा ताजा होममेड सर्वत तयार है इसका जो आधा भाग था उसे भी हम उसे कट करके क्यूब में इस तरह से कट कर लीजिए और उसे सर्व करने के लिए हम रखते हैं एक कप में एक क्यूब डाल दीजिए तरबूजे का और उसे जो हमने जूस बना के रखा है उसे इसमें डाल दीजिए बहुत ही टेस्टी यम्मी लबता है ये ये देखिए हमारा आधे तर्वुजे में दो गलास और आधा गलास बना लिया है अब इसे हम तर्वुजे से डेकुरेट करेंगे ये देखिए हमारा ताजा होममेड तर्वुजे का जूस तैयार है इसे आप दोस्तों के साथ और रम यह बहुत ही तेस्टी यम्मी यह सर्बत पीने में लगता है और रिफ्रेसिंग है और खासकर गर्मियों में भी इसका लुप्त लिया जा सकता है तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट करें और सब्क्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें मिलते हैं पार रिफ्रेसिपी केसी